कि एक फीगर दिया गया है इस फीगर को बेश पे यहां पे वन टू थ्री थ्री कोस्टन दिये गये हैं इसका एंसर हमको देना है यह फीगर में यह सारे रूट दिखलाए गया है यहां पे अतीफ हाउस है अतीफ एक कोई लरका है इसका यहां पे हाउस है और यहां पे एक हाउस है राजीव का राजीव को अतीफ के घर पे जाना है यहां पे राजीव का हाउस है यहां पे अतीफ का हाउस है तो कुस्टन वन में दिया है कि marks the saltest route with arrow from अतीफ's house to Rajiv house अतीफ's house to Rajiv house यानि अतीफ को राजिव के house में जाना है सबसे पहले क्या है अतीफ house to Rajiv house यानि अतीफ को जाना है कहां पे राजिव के house पे तो सबसे saltest distance कौन सा होगा तो सबसे यह अतीफ तो राजिव के house पे इससे ऐसे होके ऐसे भी जा सकता है और यहां से direct होके ऐसे भी जा सकता है इधर तो जाने से उसको कुई फैदा नहीं है, चुकि यहां से रास्ता ब्लॉक है, अगर मानों कि इधर से ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, तो यहां पे तो रास्ता ब्लॉक हो गया, इसको अतीफ को राजीव के हाउस पे जाने के लिए बस द पहला इंसर है कि अतीव को राजीव के हाउस में जाने के लिए सबसे सॉल्टेस्ट रास्ता कौन सा होगा यह होगा कुछ से नमर सेकेंड है मार्क दॉर लॉंगेश्ट रूट विट एरो फ्रॉम राजीव हाउस टू अतीव हाउस राजीव को अब जाना है अतीव के घर पे ठीक है राजीव को जाना है अतीव के घर पे तो सबसे लॉंगेश्ट रूट कौन होगा अब राजीव जाएगा तो या तो ऐसे जाके ऐसे जा सकता है या ऐसे जाके ऐसे जाके ऐसे जा सकता है तो दो ही पॉस्पल रूट है यह तो ऐसे जाएगा इसका पास में इधर जा फिर ऐसे आके यहां पर आ जाएगा तो यह इसका लॉंगे सूट है हाउ मेने रूट्स ही कें टेट राजीव को अतीप्स के घर पर जाने के लिए कितने रूट हो सकते हैं तो एक रूट तो यह हो सकता है और एक रूट यहां से होके ऐसे आ सकता है तो वहने टू पॉस्वल स Suppose would All Sin जाने से कोई फैंदां नहीं चुकि एक अतीप्स का हाउस यहीं पर है शरू में है तो फिर इधर जाने सो कोई फैंदांगी उहीं होगा तो नहीं पर लीप होगा एक ऐसे करके यहां पर जाएगा और एक इस रूट से होके यहां पार आएगा तो ठंड का आइन्सर हो गया two possible root और longest root हो जाएगा आपका ऐसे जाके ऐसे जाके आएगा तो यह आपका हो गया longest root लंगस रूट तपर यह यह थिता का question number 1 now it comes to question number 2 Now question number 2, question number 2 में दिया है कि the scale of map is 2 cm is equal to 1 km. If the distance shown on the map is 14 cm, what is the actual distance? Students, सम्झेसा याद रखना कि कोई भी अगर map अगर बनाया जाता है, तो map में किसी भी area या किसी भी country का representation होता है, country बहुत बढ़ा होता है, और उसी का एक छोटा सा pictograph, picture के form में उसके map को present किया जाता है, तो long distance को short distance में represent करने के लिए ये संबल योज होता है, उसमें 1 km या 10 km या 50 km को छोटे से unit में convert करके दिखलाया जाता है, तो इसमें दिया है कि कोई एक map है, कोई एक map दिया हुआ है, मानलों कि ये एक map है, काफी लंबा distance है, लेकिन इस distance को short में map पे दिखलाया गया है, और इसमें दिखलाया गया है कि 2 cm जो length है, वो 1 km को represent कर रहा है, तो 14 cm कितने distance को represent करेगा, तो आई ये convert करते हैं, कि 2 cm is equal to 1 km, ये question में दिया हुआ है कि 2 cm, 1 km distance को represent कर रहा है, तो 1 cm कितने distance को represent करेगा, 1 by 2 km को represent करेगा, तो पूछ रहा है कि 14 cm कितने को represent करेगा, तो 14 cm कितने को represent करेगा, 1 by 2 multiply 14 cm, ये कट जाएगा, 7 जा, तो यहाँ पर km होगा, तो ये कितने किलो मेटर को represent करेगा, 7 km को represent करेगा, तो ये था आपका question number 2, now comes to question number 3, now question number 3, question number 3 में दिया है, कि if 1 cm on a map, 150 km, 1 cm, 1 cm जो map है, map पर जो indication है, वो 50 km को represent कर रहा है, on the ground, with the help of below given figure, how far is Ludhiana from Delhi, यहाँ पर एक picture का representation है, जिसमें यहाँ पर Ludhiana है, और यहाँ पर Delhi है, दोनों के बीच में, 7 cm का distance है, ये short form में ये distance को represent दिया है, किया है, लेकिन question में क्या दिया है, कि 1 cm is equal to 50 km, तो Ludhiana से Delhi का distance कितना है, तो 1 cm is equal to 50 km, तो 7 cm is equal to कितना हो जाएगा, 7 cm is equal to हो जाएगा, 7 multiply, 50 km, ये equal to हो जाएगा, 75, 35, 350 km, तो ये था आपका question number 3, now comes to question number 4, now question number 4, question number 4 में दिया है, कि the scale of a map is, 1 cm is equal to 25 km, question में दिया है, कि 1 cm equivalent है, 25 km के है, तो if the distance on the map is 25 cm, what is the actual distance, तो अगर 25 cm map पे, अगर कोई distance का representation हो रहा है, तो ये कितने km के equivalent होगा, तो यह आपके सिर्फ conversion करना है, 1 cm is equal to 25 km दिया है, तो 25 cm is equal to कितना हो जाएगा, 25 multiply 25 km, ये बराबर हो जाएगा, 25 में 25 से multiply करेंगे, 5 5 जा 25, 5 केरी में हो गया 2, 5 2 जा 10 एंटो 12, 5 2 जा 10 केरी में हो गया 1, 2 2 जा 4 आँ 1, 5, 5 2 5 1 6, यानि 6 25 km, तो ये था आपके question number 4, झाम झतको से नमर, 5. कर दो